हेलो डार्लिंग, कैसे हो आप लोग? जितने भी स्टूडेंट ऑनलाइन या रिकॉर्डेड लेक्चर के थ्रू स्टडी कर रहे हैं, लाइव लेक्चर्स देख रहे हैं, गूगल ड्राइव, पेन ड्राइव के थ्रू लेक्चर्स स्टडी कर रहे हैं, उनके लिए video बहुत यूजफुल होने वाली है। सो गाइज, आप इस video को लास्ट तक देखेंगे, ऐसा कमिटमेंट आप मुझे देंगे। एंड साथ ही साथ I am going to discuss in this video about how to make your online और लाइव लेक्चर्स और recorded lectures either in Google Drive, pen drive और on any app effective. And you can guarantee your success by using these golden rules that I'm going to tell you today. So guys, before I start, सबसे पहले ना इसके नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, उसको जोर से ठोको और एक घंटा भी है उसको बजाओ, so that we can start. So let's get started my dear friends. Like भी करना और बीच बीच में जो तुम्हारी क्वेरीज हो या इसके अलावा डाउट्स हो कोई या कुछ और एडवाइस आपको चाहिए तो आप कमेंट करके इस video के नीचे मेरे से सजेशंस मांग सकते हो। I will reply to each and every query as I do always. So guys, golden rule number 1, सबसे पहली चीज जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स में ज़रूरत होती है वो है सेल्फ डिसिप्लिन की, जो हमारे अंदर बहुत कम होती है। ट्रस्ट मी, कमेंट करके बताना कितने डिसिप्लिन्ड हो, मैं तो एटलीस्ट नहीं था। बट यस, हमारे अंदर जो प्रोक्रेस्टिनेशन की जो आदत होती है, जिसको आप बोलते हो पॉपुलरली टालने की आदत, वो सब में होती है, आप में भी है, मुझ में भी है। ये रिकॉर्डिंग करने से पहले मैं 2 दिन से सोच रहा था, लेकिन रिकॉर्डिंग का डेट आज आया है और पब्लिशिंग इसकी कल होगी। तो कहने का मतलब मैं 2 दिन से डिले हूँ। क्यों? क्योंकि मेरे अंदर ये सेल्फ डिसिप्लिन कम था। इंसान जो गलतियां खुद करता है, कहते हैं ना failure is the raw material of success, उससे सीखता है और दूसरों को सिखाता है। बहुत ही सिंपल सी बात है। मैं ज्ञान जरूर बांट रहा हूं, लेकिन ये गलतियां मैं भी करता हूं और इसीलिए एज अ ह्यूमन बीइंग गलतियां इंसानों से होती है, आप भी करते हो। सो सर ये तो बात सही है, हमसे टलती है चीज़ें, खास करके रिकॉर्डेड लेक्चर, लाइव लेक्चर्स में तो अपन सोचते हैं अच्छा आज करेंगे, कल, दिन महीने साल गुजरते जाएंगे, हम्म, हम प्यार में जीते मरते जाएंगे। प्यार की बात अलग होती है, लेकिन यहाँ तो पढ़ाई है, इससे आपकी सक्सेस या फेलियर डिसाइड होती है, हर 6 महीने पे डिसाइड हो जाती है, हर अटेम्प्ट आपका आ जाता है और आपके सेमेस्टर या अटेम्प्ट में डिसाइड हो जाता है। What to do? The only thing that you can do is you can be punctual, you can be self discipline, you can remain in auto suggestive mode. खुद से खुद को कन्विंस करो मुझे फॉलो करना है। कैसे? What is the take away? The take away is here is you will have to prepare a good time table, you will have to plan well. If you fail, fail to plan, you are certainly planning to fail. So prepare a written timetable, schedule, monthly schedule बनाओ, उसको वॉल पे लगाओ अपने एक एक लेक्चर्स के बारे में। से आप 5 टॉपिक के 5 सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड लेक्चर कर रहे हो या ऑनलाइन या लाइव क्लासेस कर रहे हो, सबका स्केड्यूल बनाओ और उसको डेली स्केड्यूल अपने वॉल पे लगाओ, उसे मंथली स्केड्यूल बनाओ, वीकली रिव्यू करो और डेली फॉलो करो। 70 to 80% if you are following, then I will say, I will say that you are very much disciplined.
This was golden rule number one, self discipline that you will have to follow. And ये फॉलो करने के लिए आपको अपने आप को बताना होगा कि मुझे फॉलो करना है, और वो आपको जो चीज़ है जो आपको बहुत डिसिप्लिन करेगी वो है आपकी स्केड्यूल, वो है आपका time table. Second golden rule that going to I am going to discuss now is, sir जहां आप पढ़ाई करते हो ना, से मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ पॉडकास्ट, तो मेरे आसपास क्या है? मेरे पास एक बहुत अच्छा माइक है, मेरे सामने एक कैमरा लगा है, मेरे पास सामने स्क्रीन लगी है, उस पर रिकॉर्डिंग हो रही है, राइट। आवाज़ आपको बहुत अच्छी आ रही होगी, मैं भी आपको ठीक ठाक दिख रहा हूँ, कपड़े अच्छे पहन रखे हैं, इन्वायरमेंट अच्छा है, तो मैं बहुत खुशी खुशी आपसे बातें कर रहा हूँ। अगर से यहाँ पे कोई शोर मचा रहा हो, यहाँ पे मुझे कोई डिस्टर्ब कर रहा हो, यहाँ पे कोई बाहर ड्रम बज रहा हो, तो क्या मैं इतनी अच्छी इफेक्टिव रिकॉर्डिंग कर पाऊँगा? नहीं। ऐसे ही आपकी पढ़ाई, अगर आप नॉइजी प्लेस पे बैठते हो, अगर आपको बार बार डिस्ट्रैक्शन होता है, अगर आपको कोई बार बार आके डिस्टर्ब करता है और एक बार घंटे भर के लिए गए और तीन घंटे चले गए, अगर आप बार बार फ़ोन उठा रहे हो, सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट कर रहे हो, this is going to distract you. तो जो तुम्हारा लर्निंग इन्वायरमेंट होना चाहिए सबसे पहले वो बहुत ही peaceful, cool, noise free, no interruption zone होना चाहिए। आप जहाँ भी हो, लाइब्रेरी में हो, घर में हो, जहाँ भी हो, ये इन्वायरमेंट आप क्रिएट करो, तभी आप रिकॉर्डेड लेक्चर को इफेक्टिवली यूटिलाइज कर पाओगे। अदरवाइज आप तीन घंटे के लेक्चर को तीन दिन में पूरा करोगे और इस तरह से तो भाई लेक्चर नहीं होंगे, अटेम्प्ट तो अपने टाइम से होएगा, हम और आप कुछ नहीं कर सकते। दूसरी चीज़, आपके पास जो इक्विपमेंट होने चाहिए बहुत अच्छे होने चाहिए। आपका लैपटॉप ठीक होना चाहिए, आपका मोबाइल ठीक होना चाहिए, आपके ईयरफोन ठीक होने चाहिए, आपका हेडफोन यूज़ करते हो वो अच्छा होना चाहिए, आपके पेन पेन पेंसिल सब कुछ अच्छे होने चाहिए, सो that कि you feel good, good feel factor आपके आसपास होना चाहिए, तभी जा करके आप अच्छी स्टडी, अच्छी लर्निंग, अच्छे इन्वायरमेंट में अच्छे तरीके से लेक्चर्स को कंप्लीट कर पाओगे। अदरवाइज क्या होगा, अरे यार वो मेरा हेडफोन ना बहुत बज रहा है, वो ना इरिटेट कर रहा है, राइट से सुनाई दे रहा है, लेफ्ट से सुनाई नहीं दे रहा। कितने लोगों के साथ होता है कमेंट करके बताना। यार ये ना ब्लर आ रहा है, पता नहीं क्या आ रहा है यार, साउंड ही नहीं आ रही प्रॉपर, बोर हो जाता बंदा, इरिटेट हो जाता है, छोड़ के चला जाता है लेक्चर। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात, take away is create a conducive environment for your study wherever you are sitting. ठीक है, वास्तु वास्तु भी दिखा लेना, सॉरी <laughs> दिखा सकते हो जिसको पसंद है। Third most important thing, third golden rule that I am going to talk to you is about note making. What is this note making all about? कब, कैसे, कितना, and recorded and live class की क्वेरी, दो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं आपकी स्टडी के। मुझे पता है इसमें आप बहुत स्ट्रगल करते हो। तो बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे नोट्स बनाते हैं, नहीं वो नोट्स बाद में बनाते हैं, पहले लेक्चर देखेंगे, सुनेंगे, सर बहुत अच्छा बोल रहे, सर बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे, सर ने क्या जोक क्रैक किया, सर ने क्या कंपनी की बातें करी, क्या कॉर्पोरेट की बातें करी। अरे भैया कब तक ऐसे मुंह फाड़े देखते रहे, ऐसे कब तक देखते रहोगे?
Go and you know note it, take a note of everything. ये क्लास चल रही है, स्टडी चल रही है, ये ग्रुप डिस्कशन नहीं चल रहा। तो क्या करना है, क्लास के साथ आपको स्पीड मैच करनी है और फटाफट नोट मेकिंग करनी है। और इसके लिए ना पांच कलर के पेन इधर हटाओ, उधर हटाओ, इधर पेंसिल करो, इधर पेन करो, इधर हाईलाइटर मारो, भाई इतना सारा नहीं, काम भर, मिनिमाइज it, so that कि आपकी तीन घंटे की लेक्चर चार घंटे में कंप्लीट हो जाए। लेकिन तीन घंटे वाला लेक्चर नौ घंटे में अगर कंप्लीट होगा, तीन दिन जाएंगे, फिर आपके लेक्चर हो गए। तो आपको फास्ट नोट टेकिंग करनी है, डिसेंट पॉइंटर में सारी बातें क्लास की लिखनी है, बुक रीडिंग होगी वहां पे आपको मार्किंग करनी है, स्टिकी नोट्स लगाने हैं, जो एग्जाम्पल्स क्लास में बोले जाते हैं साथ ही साथ आप नोट करोगे। ये तरीका बता रहा हूँ आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स को इफेक्टिवली देखने का। मैंने बहुत रिकॉर्डेड लेक्चर किए हैं, कराए हैं और खुद भी किए हैं, खुद भी पढ़े हैं रिकॉर्डेड से, ठीक है। तो मैं आपके लिए बातें कर रहा हूँ। तो आपको नोट मेकिंग को फास्ट करना है और इसमें बिना डिले के आपको इमीडिएटली करना है। टेक अवे is कि एक डिसेंट नोट्स अच्छी नोटबुक में तेजी से बनाना है, बहुत टाइम नहीं वेस्ट करना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, क्वेरी। अब क्वेरी जब क्लास ले रहे हो, रिकॉर्डेड क्लास में खासकर बहुत सारी क्वेरी आती है, कई बार नहीं आती हैं। हम जैसे टीचर्स पढ़ा रहे होते हैं तो 90% क्वेरी क्लास में सॉल्व होती रहती है, थोड़ी देर वेट करो क्वेरी आ जाएगी, सॉल्व हो जाएगी, बट अगेन फिर भी क्वेरी होती है। इसके लिए क्या करना है, आपको एक नोटबुक का एक कोना हमेशा बचा के रखना है, उसी नोट में उसी चैप्टर के साथ, जहां आप क्वेरीज नोट करते रहोगे कि आपको क्वेरी क्या रेज हुई। और जैसे ही मौका मिलता है आप अपने टीचर के व्हाट्सएप पे जुड़े होंगे, जैसे मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट करता हूं, आप मुझसे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे बातें कर सकते हो। जब भी क्लास के बाद immediately post that query to your teacher, 24, 25, 2 days, 3 days में आपका टीचर जरूर रिप्लाई करेगा, या हो सकता है उसी मिनट आपको रिप्लाई कर दे, अवेलेबिलिटी पे है, ठीक है। जैसे जितने पंक्चुअल लोग होते हैं उसके हिसाब से रिएक्ट करते हैं। मैं जैसे आपको टाइम देता हूँ 24 आवर्स में मैं आपको रिस्पॉन्ड करता हूँ। दूसरी चीज़, क्लास में कई बार आपको टीचर आपको बोलते हैं होमवर्क करने के लिए, नोट्स लिखने के लिए, उसमें कोई डाउट है वो भी तभी क्वेरी के फॉर्म में डालो। जब भी टीचर अवेलेबल होगा वो आपको आपकी क्वेरी का रिजॉल्यूशन दे देगा। जैसे मैं आपको गूगल मीट पे बुलाता हूँ, जूम मीटिंग्स करता हूँ, या व्हाट्सएप की फैसिलिटी है, ऐप के ऊपर फैसिलिटी है, चैट पे आप अपनी क्वेरी पोस्ट कर दो, सो that कि यू आर रिलैक्स नाउ, तुम्हारा बर्डन टीचर का बर्डन हो गया, now he will resolve it. So query and notes parallelly चलेंगे तभी आपकी रिकॉर्डेड क्लास इफेक्टिव होगी, अदरवाइज फिर एक गैप बना रहेगा और तुम्हें आगे मूव करने में बहुत दिक्कत होगी। तो when you are trying, when you are selecting your faculty, that time also you decide whether I am I am selecting a teacher who is going to solve my query और not. If not, then there is a problem. You find it first, you finalize it first, then you decide your faculty. तीसरी इंपॉर्टेंट बात, ये क्वेरी की बात मैंने इतनी लेंथ में क्यों करी और इतना इंपॉर्टेंस क्यों दिया इसको, इसके पीछे एक छोटा सा लॉजिक है। एक आदमी ना, बहुत ही सिंपल सी स्टोरी है, एक आदमी एक बार एक दिल का दौरा पड़ा, वो गया किसी ऑपरेशन कार्डियोलॉजिस्ट के पास, ऑपरेशन थिएटर में एंट्री किया। उसके रिश्तेदार बाहर बैठे थे, तो वहाँ पे आप देखोगे ओटी के बाहर एक ना रेड लाइट जलती है। रेड लाइट पे उसके नीचे एक शेर शायरी लिखी थी, लिखा था कि अगर दिल खोल लिया होता यारों के साथ तो आज ना खुलवाना पड़ता औजारों के साथ। तो हार्ट की सारी बीमारी इसलिए होती है कि आप बहुत ही ज़्यादा इंट्रोवर्ट होते हो, अपने आप में ही घूमते रहते हो। भाई ये काम, ये कार्डियोलॉजिकल डिसऑर्डर आपको ना हो, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ अपने टीचर्स के साथ दिल खोल लो, आपको औजारों के साथ खुलवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Query then and there, try to get it resolved. अब हम बात करते हैं चौथे Golden रूल की, जो बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं मैं। मैंने कहा था कि आपको लास्ट तक video देखना है, और यहाँ तक कोई भी आपके फीडबैक हो, कोई भी आपका क्वेरी हो, तो आप प्लीज़ कमेंट करके पोस्ट करना। I will welcome that and reply each and every query. Sir consolidation, that is very important. हर एक क्लास के बाद, एक तीन घंटे की क्लास चार घंटे में आपने कंप्लीट करी, do you have a plan to consolidate it? After every expansion you need to consolidate. How to consolidate? Sir आपके टीचर ने होमवर्क दिया होगा पंद्रह से बीस मिनट का, साथ ही साथ करो। सर आपके टीचर ने कहा होगा बेटा इसको दो बार रिवाइज कर लेना, रीड कर लेना, तो एक बार बुक की, मेन बुक की रीडिंग क्लास के बाद करो जिसमें सारे नोट्स वोट्स सब रखे हो। उसके बाद जो समराइज नोट्स आपके तैयार हो गए, सारा कंपाइलेशन तैयार हो गया, टाइम निकाल के सेवन डेज के अंदर अगर उसको दो बार रिवाइज कर लो, जिसमें आपको मुश्किल से पच्चीस पच्चीस पंद्रह पंद्रह मिनट या बीस बीस मिनट का टाइम लगेगा, जैसा चैप्टर वैसा टाइम लगेगा। अगर इतना करते हो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी डेवलप होती है। कंसोलिडेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, पांचवा Golden रूल जो मैं अब डिस्कस करने जा रहा हूं, learn to save time. Learn to save time. कई बार क्या होता है, जब हम लेक्चर्स देख रहे होते हैं, जब हम लेक्चर्स देख रहे होते हैं, कई बार जनरल क्वेरी रिजॉल्व हो रही थी, सर कॉपी चेक कर रहे होते हैं, सर कोई जनरल बातें कर रहे होते हैं, सर कोई डाउट्स क्लियर कर रहे होते हैं, सर कभी थोड़ा ब्रेक दे देते हैं, कोई कोई डिस्ट्रैक्शन हो जाता है ये क्लास में, क्या करें, स्किप करो या उसको 1.25 पे देखो। अगर आपको लगता है कोई क्वेरी रिजॉल्व हो रही है 1.5 पे देखो, अगर लगता है कॉपी चेकिंग चल रही है 2x पे देखो, सो that कि वहां पे अगर मान लो 25 मिनट का तीन घंटे में अगर 25 या 30 मिनट्स का आपका लेक्चर कुछ इस तरह से है जहां की आप टाइम की उसकी स्पीड टाइम बढ़ा सकते हो, two x one point five x पे देख सकते हो, तो you are going to save time. वो टाइम आपको नोट मेकिंग और बाकी चीज़ों के लिए अवेलेबल हो जाएगी। तो मेक योर क्लास इफेक्टिव. और यहाँ ए नहीं कि बैठ के सब दांत फाड़ रहे तो हम भी दांत फाड़ रहे, सबकी क्वेरी सॉल्व होते हाँ करके देखे जा रहे। अरे भाई वहाँ टाइम सेव करो ना, आप तो स्मार्ट बनो। तो that time you need to be smarter, smartest.
Rule number six, that is very important, take breaks भाई। जैसे आप फेस टू फेस क्लास में जाते हो, टीचर आपको डेढ़ दो घंटे पे एक ब्रेक देते हैं। आपका दिमाग कंजम्पशन, आपका माइंड कंज्यूम करता रहे कंटेंट को, इसके लिए ज़रूरी है कि भाई सांस लो, गहरी लंबी साँसें लो, थोड़ा ब्रेक लो, लेकिन ब्रेक अनंत काल के लिए नहीं, गए तो गए ही रह गए, उधर व्हाट्सएप पे लग गए, उधर इंस्टा पे लग गए, उधर सोशल मीडिया पे video बना रखी है, टैग कर देता हूँ ऊपर, देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पाँच से दस मिनट का ब्रेक जरूर लो एक तीन घंटे के लेक्चर के बीच में। पानी पियो, चाय पियो, कुछ भी करो, थोड़ा घूम के आओ, थोड़ा फ्रेश एयर, गहरी लंबी सांस लो भाई, सांस लेना बहुत ज़रूरी है, जैसे आप रेगुलर क्लास में लेते हो, ठीक है। तो मेरा ये मानना है कि छः Golden रूल अगर आप फॉलो करते हो तो I am sure that you are going to complete your recorded class, your live class, your online class in a very very effective manner, either PD, GD और ऐप के ऊपर जहां भी देख रहे हो। सेल्फ डिसिप्लिन्ड होना बहुत ज़रूरी है, लर्निंग स्टडी कंड्यूसिव इन्वायरमेंट का होना बहुत ज़रूरी है, नोट टेकिंग वेरी इंपॉर्टेंट है, लाइव क्लास की क्वेरी का रिजॉल्व होना उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विद क्लास, और वो भी साथ साथ होनी चाहिए। साथ ही साथ consolidation after each class very important है। टाइम सेव करने का तरीका आपको खुद से खुद से कॉमन सेंस लगाना है और वहाँ पे यूज़ करना है। And the last but not the least, break लेना ना भूलें। बाकी गहरी लंबी सांस लो। एक छोटी सी एडवाइस चलते चलते दूंगा कि भैया start early and finish early. Recorded class की जो प्रोक्रेस्टिनेशन की जो प्रॉब्लम होती है, जो टालने की आदत होती है, उसके लिए मैं सबसे बढ़िया एडवाइस देता हूँ कि start early and end early, और टफेस्ट पेपर से शुरू करो जिससे आप सबसे ज़्यादा डरते हो, जिससे फटती है तुम्हारी, तभी तुम एग्जाम को फोड़ पाओगे और अच्छे रिजल्ट लेके आ पाओगे। This is what I have observed in my life and this is what I am sharing. I hope I am creating value to creating value in your life. I am able to add value to your life through different videos, through different podcasts. If you really like it, if you are really getting benefit out of my efforts, so please like, comment, subscribe this channel and stay on this channel. Rest for other videos, stay tuned, stay happy, happy learning. All the best guys. See you. Bye-bye.